हेलो बच्चों, कैसे हैं आप लोग? बच्चों, आज हम क्या पढ़ेंगे ये बताने से पहले मैं आप लोगों से कुछ पूछना चाहती हूँ। ये बताइए, ऐसी कौन सी चीज़ होती है खाने की जो हम बिना पकाए खा सकते हैं? सही बताया आप लोगों ने, फल। फल हम बिना पकाए ही खाते हैं। अच्छा, मेरे एक और सवाल का जवाब दीजिए। ऐसी कौन सी खाने की चीज़ होती है जो हमें रोगों से लड़ने की ताकत देती है? ठीक बताया आप लोगों ने, फल, क्योंकि फल में विटामिन्स पाए जाते हैं। तो आज का टॉपिक क्या है आप सब समझ गए हैं। सही बताया आपने। आज हम फल के बारे में पढ़ाई करेंगे। तो आइए बच्चों, आज हम फल के बारे में जानकारी प्राप्त करते हैं। तो पहला फल कौन सा दिख रहा है? Apple. A P P L E, apple. Apple यानी सेब। ये एक सेब है। सेब मतलब एप्पल। किस कलर का होता है एप्पल? सही बताया आपने, लाल। एप्पल का रंग लाल होता है। अब हम दूसरे फल की तरफ चलते हैं। ये कौन सा फल है? ऑरेंज या संतरा। आइए देखें, O R A N G E, orange. ज़रा ध्यान से देखिए बच्चों, ऑरेंज, क्या ये नाम आपने पहले भी सुना है? हाँ, जब हमने फल के बारे में, रंगों के बारे में समझा था, तब हमारे सामने ऑरेंज का नाम भी आया था। ऑरेंज मतलब नारंगी रंग, और इस रंग का नाम इसी फल के नाम पर पड़ा है। अब हम तीसरा फल देखते हैं। क्या है ये? वाह, फलों का राजा आम। M A N G O, mango. Mango माने आम। ये देखिए, किस रंग का है मैंगो? पीले रंग का। हम सब अच्छे से जानते हैं मैंगो कई रंग के होते हैं। तो और कौन-कौन से रंग के आम खाए हैं आपने, ये आप मुझे बताएंगे। ये देखिए, चौथा फल कौन सा है ये?
वाटरमेलन या तरबूज। आइए देखें। W A T E R M E L O N watermelon. Watermelon मतलब तरबूज। तो ये देखिए, ये एक तरबूज है। तरबूज का रंग क्या है? हाँ, ये हरे रंग का है। तरबूज का रंग हरा होता है। देखिए, अगला फल कौन सा है? Grapes. G R A P E S grapes. Grapes यानी अंगूर। ये देखिए, कौन कौन इस फल को पहचानता है? गुड, आप सब। अच्छा, अब आप लोगों को ये बताना है कि अंगूर किस मौसम में आता है। चलिए अगला फल देखें। ये क्या है? B A N A N A banana. Banana यानी केला। केला आप में से किसने किसने खाया है? सबने खाया है। वेरी गुड। केला एक बहुत ही फ़ायदेमंद फल होता है और इसकी खास बात ये है कि ये लगभग हर मौसम में मिलता है। अब आपको ये बताना है कि आम कौन से मौसम में मिलता है और अंगूर कौन से मौसम में मिलता है। तो बच्चों, आज हमने बहुत ही ज़रूरी जानकारी प्राप्त की है। फल हमारी सेहत के लिए बहुत फ़ायदेमंद होते हैं और आप में से जो भी बच्चे अभी तक कोई फल नहीं खाते थे वो अब खाएंगे, क्योंकि फल से हमें क्या मिलती है? रोगों से लड़ने की ताकत।